टाटा हैरियर को लाँच होने में अब जादा समय नहीं रहा गया है और एक हैरान कर देने वाली बात सामने आ गई है आज इस वीडियो में हम आपको इसी बात के बारे में बताएंगे और इससे रिलेटिड कुछ फोटोस भी दिखाएंगे वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि ऐसे ही गाडियों की दुनिया से जुड़ी नियूज और आफ़र्स हम आपके लिए लाते रहते हैं तो चलिए अब शुरू किया जाए टाटा हैरियर को अफिशली लाँच किया जाएगा 23 जैनुवरी को और उसी दिन से आप अपने घरे शानदार SUV को लेके जा पाएंगे लेकिन आज की अपडेट की बात करें तो ये पता लगा है कि टाटा हैरियर अल्रेडी कुछ डीलर्शिप्स को मिलनी शुरू हो गई है जबकि अभी कुछ दिन पड़े हैं लाँच होने को हम बताते हैं कि क्यों टाटा मोटर्श इतनी जल्दी डीलर्श को ये कार दे रहे हैं टाटा हैरियर की बुकिंग्स बहुत पहले ही शुरू हो गई थी और बहुत लोगों ने 30,000 रुपीज दे कर ये SUV को बुक भी कराया था और नमबर ओफ बुकिंग्स को देखते हुए कंपनी को लगा होगा कि वेटिंग पीरिड कम रहे तो अभी से ही स्टॉक एकठा किया जा रहा है शुरूस में क्या आपने भी इस SUV को बुक कराया है या फिर सोच रहे हैं इसको बुक कराने का हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं ऐसी ही टाटा हैरियर और बाकी गार्डियों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें फॉलो भी कर सकते हमारे इंस्टाग्राम, फेस्बुक और ट्विटर पेज पर तेंक्यू